Aapano aangan में आपका स्वागत है और सभी दर्शकों को राम राम जी। तो आंवला को सीजन आ रही है इस टाइम सर्दियां में आंवला ये बिल्कुल बढ़िया तरीका पक के तैयार हो जाए जनवरी सर्दी के अंदर और फरवरी में। तो आंवला सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, बालों के लिए भी बढ़िया है, स्किन के लिए भी बढ़िया है और पेट संबंधी के लिए भी बढ़िया है। तो आज मैं थाने आंवले को अचार डालना बतासूँ भाई आंवले को अचार की तरीके, आंवले की एक कली भी खावा बा भी बहुत ही सेहत के लिए बहुत बढ़िया है। 500 ग्राम में साफ पानी में धो के आंवला ले लिए हैं और कोई से दागी को नहीं, कोई दागी होवे भी तो बिन के उबलने के बाद में आप कली अलग करांगा जो कर देंगा। तब पानी उबल गयो है, उबलने के बाद में आप पांच का आंवला लिया ही वह सारा ही पानी के अंदर डाल दिया ही। एक उबाल आने के बाद में आप गैस बंद कर देंगा और एक अंदर ढक के 2 मिनट एक अंदर रख देंगा ताकि वह के कली अलग हो जाएंगी। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालिए और थोड़ा नमक डाल दियो एक अंदर। कली बिना उबालने के आंवला उबले बिना आप जे कली अलग करा तो एक जी की फांक है वह अलग को नहीं हुए, वेस्ट बहुत हो जाए और एक सही तरीका हुए कि साफ सुथरी यहाँ कली को नहीं हुए। तो अपना उबल के बिल्कुल ठंडो हो गयो। अब आप ने आंवला पानी में अलग कर ले और अब आकी बहुत ही सरल तरीका हुई आकी फांक बन जाएंगी, एक एक कली खुल जाएगी। तब आकी गुठली अलग कर देंगा और एक एक फांक आकी आंवले की अलग कर लिया। इस तरीके आन निकाल के और गुठली अलग करके एक एक फांक है, कोई भी जे फांक के ऊपर दाग है तो बिना अलग हटा देंगा कली ने, बिल्कुल साफ साफ कली आप ले लेंगा। आंवलो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही बढ़िया है। एक कली या मुरबो बना के खाओ, चूर्ण बना के खाओ, अचार बना के खाओ, kendi बना के खाओ, आंवले का गटागट बना के, कुछ भी आंवले की कोई रेसिपी बना के खाओ तो शरीर स्वास्थ्य के लिए बहुत ही बढ़िया लाभदायक है। तो कली आपने बिल्कुल अलग अलग करके तैयार कर दी। गुठली निकलने के बाद में 500 ग्राम ही कली बची है। तो अब आने मसालो तैयार कर लिया अचार को। सौंफ लिए दो चम्मच, एक चम्मच मेथी ली है, मोटी राई है जो सरसों बोला, और जीरो भी है। चारों चीज़ मिक्सी के जार में डाल के और इन दरदरा मिक्सी में पीस लियांगा आप। बिना भुने सारो मसालो मिक्सी में दरदरो पीसने के बाद में मिक्सी जार में आप पीस के तैयार कर लिए है। वो देखो दरदरो हो गयो। अब आप मसालो जो डालांगा अचार में, एक कढ़ाई में तेल डाल दियो। तेल गर्म होने के बाद में बंद कर दियो और इसके अंदर आप चुटकी भर हींग डाल दी है, थोड़ो जीरो डाल दिए, गैस बिल्कुल बंद कर दिए और थोड़ो गरम तेल के अंदर आप हल्दी और डाल दी, क्यों हल्दी कच्ची न रही के कारण। और आ मिर्च पाउडर है वो भी आप तेल के अंदर ही डाल दिए। इसके अंदर ही आप हींग डाल दी। रो मसालो जो भी है वो मसालो भी आप जो दरदरो पीस्यो वो मसालो ही तेल के अंदर ही खातर कि आप पहली भुनियो को नहीं। और अभी तेल के अंदर वो की है एकदम पक्के तैयार हो जाएगा। नमक अचार के अंदर थोड़ो ज़्यादा डालना चाहिए, बाकी आप आपके स्वाद के अनुसार डालियो। जकी कली खोलेनी वह कली भी तेल ज़्यादा गर्म तेल में कौन डालनी, थोड़ा थोड़ा तेल है, गुनगुनो तेल मान लो, भी तरीके तेल के अंदर इन्हें मिला लियो है।
आंवलो की की तरीका खाओ पर खानो चाहिए। अब अपनो मसालो बिल्कुल एकदम आंवला के ऊपर है। जकी भी कली यहाँ के अंदर एकदम परफेक्ट तैयार हो गया है। अचार बहुत ही सरल तरीका और जितनी ज़रूरत हो अभी तो ही बना लियो। अब थाने मारो वीडियो शौक लाग्यो वो थे ज़रूर बताओ। देखता देखता लाइक और शेयर कर दो और नया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करो। अचार है जका की खुशबू किचन के अंदर खूब हो रही है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वाद बनके तैयार हो गयो। तो थे भी ज़रूर एक एक बार आंवले को अचार बना के ई तरीका में देखो, बहुत ही इजी और सरल बन जाएगो। लो जी, अब करा राम राम और अगले वीडियो में फिर मिलांगा थारे सागे।